उत्तर मध्य रेलवे की ट्रेन प्रयागराज एक्सप्रेस एक बार फिर कमाई के मामले में जोन की नंबर वन ट्रेन बन गई है। प्रयागराज से दिल्ली तक जाने वाले प्रयागराज एक्सप्रेस ट्रेन ने बीते वित्तीय वर्ष में बयासी करोड़ रुपए की कमाई की है। इस अवधि में प्रयागराज एक्सप्रेस में आरक्षण कराने वालों की संख्या ग्यारह दशमलव चार पाँच लाख रही। रेलवे के आंकड़ों पर गौर करें तो ट्रेन संख्या 12417 और 12418 यानी प्रयागराज एक्सप्रेस की एक दिन की कमाई करीब 22.46 लाख रुपए है। वहीं कमाई के लिहाज से प्रयागराज लोकमान्य तिलक दुरंतो एक्सप्रेस दूसरे स्थान पर रही, जबकि कानपुर शताब्दी अब तीसरे की बजाय चौथे स्थान पर आ गई है। प्रयागराज एक्सप्रेस दिल्ली के लिए पहली बार 16 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को चली थी। बीते करीब 38 साल से यह ट्रेन प्रयागराज और दिल्ली के लोगों को जोड़ रखी है। कोरोना काल को छोड़ दिया जाए तो इसके निरस्त होने के मौके भी अन्य ट्रेनों के मुकाबले काफी कम रहे। बता दें, प्रयागराज से दिल्ली जाने वाले ज्यादातर यात्रियों की पहली पसंद प्रयागराज एक्सप्रेस ही है।